Hello friends, welcome to our channel Current Affair Updated. Uh, this is DEWASHISH AWASTHI. Okay, तो आई होप आप सब लोग आगे होंगे। सो लेट्स स्टार्ट। याद रखिएगा आज का जो लेक्चर नंबर है that is going to be lecture number twenty fourth. और आज थोड़ा सा मैं लेट हो गया था, बट मैंने मैसेज जो है अपने टेलीग्राम के ग्रुप पे ऑलरेडी प्रोवाइड कर दिया था आपको कि मैं आज लेट हूँ। आई होप आपको वो मैसेज मिल गया होगा। और कोई बात नहीं, कभी-कभी ऐसा हो जाता है, but of course we are give information जो हमारे टेलीग्राम के ग्रुप में है उनको ऑलरेडी इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी। ओके, तो अमिता सिंह कह रही how are you sir, I am fine. Okay, तो मैं ऑडिबल हूँ कि नहीं, सबसे पहले तो मुझे ये बता दो आप लोग कि whether I am audible और not. Okay, then only I will start. Okay, तो let me know whether I am audible और not. Yes sir, you are audible. अभी बहुत कम लोग बच्चे आए हैं, let's wait for one minute, हम थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। Okay, then only will going to start. Okay, good evening everyone. सबसे पहले याद रखिएगा जिन्होंने हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं किया है, ऐप को ज़रूर डाउनलोड कर लें। ओके, उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। हमने अपने नोट्स भी लॉन्च किए हुए हैं, तो याद रखिए जिसके अभी तक नोट्स हमारे नहीं देखे हुए हैं तो प्लीज़ एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने, अ, नोट्स के Sample दिए हुए हैं, आप इंस्टाग्राम के लिंक से आप उस सैम्पल्स को देख सकते हैं, आपके लिए हेल्पफुल होंगे। ओके, और जैसे कि आप सबको पता है कल UPSC का नोटिफिकेशन भी आने वाला है, that is on tenth Feb. I hope आप लोग रेडी होंगे उस नोटिफिकेशन के लिए भी। ओके, लेट्स वेट, सब लोग आ जाएँ। ऑडिबल हैं सर आप। ओके, आज जो होने वाले हैं out of ten question, three question going to be challenging question. I think वो तीन क्वेश्चन डिफिकल्ट होंगे। बाकी क्वेश्चन आई थिंक अगेन सारे क्वेश्चन ही वैसे कुछ ना कुछ नया होता है, तो आज भी कुछ questions पे नया ही होगा। ऐसे कोई क्वेश्चन नहीं होंगे जो रिपीटेड है, याद रखिएगा हमने इतनी सीरीज रन की है और आपको रिपीटेड questions नहीं मिलेंगे, है ना। तो ये हमारा एक प्लस पॉइंट है। आई यू एस के लिए पॉसिबल नहीं है क्या? क्या पॉसिबल नहीं है Monika? Can you let us know कि क्या आई यू एस में पॉसिबल नहीं है, वो इन्फॉर्म ज़रूर करें। ओके, तो आई होप बहुत से लोग एबसेंट हैं, ऐसा एबसेंट मत हो। मैंने अगर बता दिया है कि फिफ्टीन मिनट्स लेट हैं हम, अ, तो आप लोग को आ जाना चाहिए। ओके, और जो लोग लेट हैं उनके लिए डिसएडवांटेज है, याद रखिएगा। आज भी हम कुछ लोग को टेलीग्राम के, मेरा मोबाइल स्विच ऑफ हो गया है। ओके, जो मेरा दूसरा मोबाइल है वो अभी स्विच ऑफ हो गया, वरना मैं, अ, मैसेज कर देता ग्रुप पे। ओके, तो आज कितने चैलेंज हैं मनु? आज तीन चैलेंज हैं। Out of, uh, ten question there would be three challenging question. Okay, uh, Garima करी नाइस सीरीज सर। ओके, तो आप लोग सब लोग बढ़िया होंगे। जय श्री गणेश करते हैं सर। गणेश श्री गणेश तो करें सत्यम जी, बट सब लोग प्रेजेंट हो जाएं। बहुत लोग शायद टाइमिंग थोड़ा सा फ्लक्चुएट हुआ है तो उसकी वजह से अभी तक नहीं आए हुए हैं। तो लेट्स वेट, थोड़ा सा और वेट कर ले, इतना वेट किए ही हमने। ओके, तो let's wait for one two minutes more. Okay, जय हिंद भुवनेश्वर शर्मा कह रहे हैं सर लिंक नहीं दिया है आज सर। अतुल कह रहे हैं किस, अच्छा हाँ ग्रुप पे मैं बताया मेरा मोबाइल स्विच ऑफ हो गया है जिससे मैं लिंक प्रोवाइड करता था, जिसकी वजह से मैं लिंक नहीं दे पाया हूँ। बट स्टिल आप लोगों को तो प-, पता रहता है ना कि लेक्चर रहता है, तो आई थिंक आपको ये पता होना चाहिए कि लेक्चर है, है ना, दैट इज़ मोर important.
तो याद रखिएगा, ये मैं बार बार मुझे इन्फॉर्म नहीं करना पड़ेगा ग्रुप पर आके कि दस बजे लेक्चर है, आप लोग आ जाओ। जो लोग नहीं आएंगे याद रखिएगा, आज भी हम बहुत लोगों को ग्रुप से निकालेंगे। Okay, good evening sir, Aparna कह रही हैं गुड इवनिंग अपर्णा, जय हिंद हितेंद्र कुमार कह रहे हैं। ओके हितेंद्र I think मुझे मैसेज भी किया था कि सर कोई बात नहीं, हम दस पंद्रह तक वेट करेंगे। ओके, भोलेनाथ से मिला दो, साहिल कह रहे हैं। मिलेंगे तो तब जब आप सब लोग आएंगे। अभी भी मैं स्टार्ट नहीं करूँगा, ध्यान रखना, मेरा सैटरडे को pcs का प्री है पंजाब का sir. Best of luck Harsha Jindal आपके एग्जाम के लिए। ओके, और जब तक ये नंबर्स top चैट के जो हैं वो बढ़ेंगे नहीं, मैं लेक्चर स्टार्ट करूँगा नहीं। ये भी मेरी भी ज़िद है, याद रखिए। तो आप सब लोग को बोलें कि जल्दी से आ जाए, वो कैसे बोलेंगे मुझे नहीं पता। ओके, अ, मैं सोच रहा हूँ टेलीग्राम का जो ग्रुप है उसको, अ, अ, प्राइवेट कर दे, सब लोग मैसेज कर सकें। I am planning, कैसा कर देना चाहिए क्या, ये ज़रूर बताएं ग्रुप पे। I am getting fifty six marks in C D S, seriously thanks a lot. Okay Sangeeta, welcome. आपने हमारी वजह से आपके मार्क्स अच्छे आए हैं। संगीता के एट्टी मार्क्स आए हैं, ए सॉरी फिफ्टी सिक्स मार्क्स आए हैं, तो congratulation Sangeeta. Good evening, I think सब लोग आ चुके हैं अब। अ, नंदिनी कह रही है good evening sir, how are you? I am fine. तो, अ, अभी भी बहुत लोग एबसेंट हैं, let's wait for one minute more, then we are going to start with our today's lecture. Okay, late नहीं होना है, मैं थोड़ा सा लेट हो गया, आप लोग को लेट नहीं होना है, मैं फिर से रिपीट कर दूं। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। I hope आप सब लोग आ चुके हैं, present from Arunachal Pradesh. Okay, so क्या मैं स्टार्ट करूं अपना लेक्चर? Let me know. तो मैं लेक्चर स्टार्ट करता हूं, जल्दी से मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि sir let's start. So I am going to start. No sir disturbance होगा, नो सर नहीं करना चाहिए। अच्छा अच्छा, उसकी बात कर रहे हो आप लोग, टेलीग्राम की। ओके ओके, सही कह रहे हो, डिस्टर्बेंस बहुत होगा, लोग पर्सनल मैसेज करने लगेंगे। ओके सही कह रहे हो, हाँ सर कर दीजिए। ओके चलिए, तो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन जो है, I think that is an easy question. आपसे क्वेश्चन पूछा गया है इंडियन ओशन के बारे में। ओके, इंडियन ओशन में बहुत सारे सी हैं, तो पूछा गया है कौन से सी जो है वो इंडियन ओशन में लोकेटेड है, जैसे कि Arabian Sea, Laccadive Sea, Somali Sea, Tasman Sea. इनमें से कौन से सी जो है वो इंडियन ओशन में लोकेटेड है। ओके, सो कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए कौन सा आंसर करेक्ट है, one eight two, one two three, one two four या वन टू थ्री फोर। तो which among the following is the correct answer, है ना। तो I am waiting who will give me the correct answer of question number one. Which among the following seas are located in Indian Ocean? Mark attendance so I don't get removed from. So where to mark attendance? Poonam Sharma कह रहे हैं, मैं बताऊंगा इस क्वेश्चन के बाद बताता हूँ पूनम, है ना। तब तक इसका आंसर आप मुझे दो, ओके, इसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि कहाँ पर आपको बताना है। ओके, तो फर्स्ट का आंसर लेट्स वेट। संगीता कह रही हैं, संगीता गलत कह रहे हो आप। Okay, who is giving me the correct answer, I will go with him. Okay, यस, गौतम गोस्वामी बी कह रहे हैं। ओके गौतम गोस्वामी, अ, और बी विजय कुमार राणा भी जो है वो भी बी कह रहे हैं। ओके तो ओके बी, अ, अप, शिवा भारती बी कह रही हैं। ओके तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। याद रखिएगा ये तस्मान सी कहाँ पर लोकेटेड है, क्या ये इंडियन ओशन में लोकेटेड है तस्मान सी, है ना? शायद आपको तस्मानिया के बारे में पता होगा, तस्मान सी भी याद आ रहा होगा आपको। याद रखिएगा ये इंडियन ओशन में लोकेटेड नहीं है। ओके तो 1 2 3 4 is not the answer, जो डी बोल रहे थे वो आंसर नहीं है। ओके सो करेक्ट आंसर अभी भी कुछ लोग बताना चाहेंगे correct answer Tasman Sea between Australia and New Zealand. Very good Faizal Ali, आपने बता दिया है कि ये कहाँ पर लोकेटेड है, ठीक है, दिस इज important. ओके और बाकी लोग याद रखिए correct answer option number D, that is 1 2 and 3। Okay तो ये आपको पता होना चाहिए। ओके तो फर्स्ट का answer is B. I hope आप सब लोग का सही हुआ होगा। ओके और दिस इज important क्वेश्चन। देखिए ये क्वेश्चन मुझे लगा था इजी है, बट स्टिल बहुत लोगों ने गलत मार्क किया है। इसका मतलब कहीं ना कहीं वर्ल्ड ज्योग्राफी की थोड़ी मैपिंग आपकी कमज़ोर है लगता है कि पता होना तस्मान सी तो पता होना चाहिए, वो इंडियन ओशन में नहीं है। ओके तो वेरी गुड, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। अभी भी मैं आपको बता दूं, आज बहुत से लोग रिमूव करूंगा, around 50 people are going to be remove from our Telegram group today. Okay तो मैं आपको बता दूं 50 से ऊपर लोग आज रिमूव होने वाले हैं, तो कहीं आप ना हो उन 50 में। मैं सबसे अच्छा आपको हिंट दे रहा हूँ, क्वेश्चन नंबर 2 याद रखिएगा, क्वेश्चन नंबर 2 का आप स्क्रीनशॉट ले लेना, याद रखिएगा जो आप आंसर लिखोगे उसका स्क्रीनशॉट ले लेना, क्योंकि क्वेश्चन नंबर 2 में मैं आज ये एक जैकपॉट है जिसको रिमूव किया, उसने क्वेश्चन नंबर 2 का मुझे स्क्रीनशॉट भेज दिया, तो मैं उसको रिमूव नहीं करूंगा, वरना मैं रिमूव कर दूंगा। ओके तो आज रिमूव होने के चांसेस सबसे ज़्यादा है। ओके तो चलिए स्टार्ट करते हैं, आगे बढ़ते हैं, सेकंड क्वेश्चन पे आते हैं। दिस इज important, मतलब जो तस्मान सी है that is in South Pacific Ocean. और सेकंड क्वेश्चन ही हमारा चैलेंज क्वेश्चन है, चैलेंज क्वेश्चन है, इसीलिए मैंने आपको बताया कि आप लोग इसको ज़रूर, सोमालिया सी कहाँ पर है, सोमालिया कहाँ सी है, यार ये कैसा क्वेश्चन है, है ना। सोमालिया कंट्री आपको पता होगा, ऑफकोर्स इंडियन ओशन पे ही होगा, आप उसको डायग्राम एक बार देख सकते हो, है ना। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, है ना। तो, अ, सुशानी यादव कह रही है 50 लोग रिमूव होने वाले हैं। यस, आज 50 people I am going to remove, क्योंकि I need only serious people. मैं देखता हूँ 100 लोग हैं वो सीरियस है, बाकी सब नॉन सीरियस हैं। तो नॉन सीरियस लोगों की क्यों मदद करें अपन, मतलब सीरियस स्टूडेंट्स की हेल्प करेंगे ना। इसलिए मेरा ऐसा एजेंडा है कि हम सिर्फ सीरियस स्टूडेंट्स को रखेंगे, नॉन सीरियस उनको हटाओ, है ना। So I remove today lots of people I will remove. Okay, Aparna नहीं, आप क्यों रिमूव होंगे, आप हर दिन आते हो, ठीक है। जो लोग नहीं आते हैं उनको चिंता करने की ज़रूरत है, आप लोग को ज़रूरत नहीं है। ओके चलिए तो हम आगे बढ़ते हैं, चैलेंज क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 जो है इंपॉर्टेंट है रिगार्डिंग अर्थ डे। ओके तो अर्थ डे के रिगार्डिंग स्टेटमेंट है। पहला स्टेटमेंट है Earth Day aims to build the world largest environmental movement to drive the transformative change for the people and the planet. First statement. Second statement है 2020 जो year था वो पचासी फिफ्टियथ एनिवर्सरी थी for annual celebration of Earth Day. और थर्ड एग्री थर्ड है the landmark Paris Agreement was signed on Earth Day 2016। तो which among the following statement is correct? 1 and 2, 1 and 3, 2 and 3 या 1, 2 and 3. So which among the following statement is, uh, correct regarding the Earth Day? Okay, so let's wait. तो मैं भी डेली आती हूँ, आसमा कह रही हैं। ओके आसमा, आप डेली आते हो, सेकंड क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट लेके रखना। ओके, आज बचने के लिए, आज के क्वेश्चन के बचने के लिए ध्यान रखिएगा, आपको हर दिन बचना है, ठीक है। अगर आप आज नहीं आते हैं और सोच रहे हैं कि अरे मैं तो हर दिन आता हूँ, तो आपका उस क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट उस दिन का नहीं होगा, तो रिमूव होगा तो बड़ी दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। तो let's wait who will give me the second answer. Second का आंसर करेक्ट देगा। और चैलेंज क्वेश्चन का सबसे पहले आंसर जिसने दिया उसका नाम मैं ले देता हूँ। सही जिसने दिया उसका नाम लेंगे त्रिशांक कुमार, नहीं गलत है आपका सही आंसर। हाँ गडू ऋत्विक, यस गडू ऋत्विक ने करेक्ट आंसर दिया है। सुशांत चौहान ने करेक्ट आंसर दिया है। आ, उसके बाद करेक्ट आंसर जो है मोनिका यादव ने करेक्ट आंसर दिया है। देन प्रियंका, प्री, सॉरी प्रियंका रावत ने करेक्ट आंसर दिया है। ओके, तो yes the correct answer that is option number D. Mansi Singh कह रही है I am new here. तो मानसी आप जरूर हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करें। क्वेश्चन नंबर सेकंड का स्क्रीनशॉट आप ले लीजिए इस चैट का और मुझे WhatsApp पे मैसेज कर दीजिएगा, मैं आपको अपने टेलीग्राम के ग्रुप पे ऐड कर लूँगा जहाँ पर आपको इसकी PDF मिल जाएगी। करेक्ट आंसर जो है वो है option number D, that is 1 2 and 3। और याद रखिएगा यस फिफ्टियथ एनिवर्सरी थी, 1970 में फर्स्ट टाइम सेलिब्रेट किया गया था। और ये बात भी सही है, दैट इज जो आप लोग आंसर दे रहे हो ट्वेंटी सेकेंड अप्रैल किसी ने लिखा अर्थ डे, यस ट्वेंटी सेकेंड अप्रैल को अर्थ डे सेलिब्रेट किया जाता है, this is also correct. Okay, तो फर्स्ट भी सही है, ये भी सही है। और पेरिस एग्रीमेंट बहुत ऐतिहासिक एग्रीमेंट आपको पता होगा। Okay, that was also signed on this, that is twenty second April 2016। Okay, so all the statement are correct, that is option number D is the correct answer. मैंने लेट दिया बट सही किया, very good Monika. Main agenda हमारा सही देने का है, कल जल्दबाजी में जिन लोगों ने आंसर दिया उनका गलत आंसर हो गया है। ओके, ऊपर मेरा था, ओके मितेंद्र, मैंने शायद ध्यान नहीं दिया होगा। Okay, so correct answer that is option number D. ठीक है, याद रखिए 1970 में अर्थ डे सबसे पहले ऑब्जर्व किया गया था, तो 50 साल हो गए हैं। क्वेश्चन अर्थ डे से आने के चांसेस सबसे ज़्यादा है, ये आपको याद रखना है। इस साल आपको क्वेश्चन आ सकता है। इस बार का जो थीम था अर्थ डे का, दैट इज क्लाइमेट एक्शन। याद रखिए इस बार की थीम क्या थी, that is climate action. Okay, तो ये भी याद रखना है। मेरा मानना है इस साल आपको UPSC के पेपर में या कोई भी जो कमिंग पेपर आने वाले हैं उसमें आपसे अर्थ डे के बारे में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। That is going to be question number third, important है। आज मैंने थोड़ा ज्योग्राफी से क्वेश्चन लिए हुए हैं। एजम्पशन आइलैंड शायद आपने सुना होगा इस आइलैंड के बारे में, ठीक है। और अगला जो है अगलेगा आइलैंड, याद रखिएगा अगलेगा आइलैंड एंड एजम्पशन आइलैंड दो आइलैंड है जो न्यूज में रहते हैं। पूछा गया है दो आइलैंड्स कहाँ पर लोकेटेड है, Pacific Ocean, Atlantic Ocean, Indian Ocean, Mediterranean Ocean. Okay, Mediterranean Sea. तो ये जो आइलैंड्स हैं ये कहाँ पर लोकेटेड है ये आपको मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है।
फिर से बता दूं, सब लोग बहुत लेट आए हुए हैं, बट जो अब आ गए हैं, अगर आप लोग याद रखिएगा, आज मैं टेलीग्राम का जो मेरा ग्रुप है जहां पर मैं PDF प्रोवाइड करता हूं, वहां से मैं अराउंड 50 लोगों को आज रिमूव करूंगा जो कि सीरियस नहीं है। और उन 50 लोगों में अगर धोखे से आप रिमूव हो जाते हैं जो कि आप सीरियस हो, और याद रखिएगा अगर आप रिमूव हो जाते हैं तो आप सेकेंड क्वेश्चन का जिसने स्क्रीनशॉट रखा होगा, ठीक है, तो मैं उसको अगर धोखे से रिमूव कर देता हूँ, ऐड कर दूंगा, वरना आप रिमूव हो गए और सेकंड क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट नहीं भेजा तो आप वापस ऐड नहीं होगे, ठीक है। चलिए तो इसका करेक्ट आंसर देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड का। सबसे पहले किसने दिया है? सुशांत दे रहे हैं बी, गलत है सुशांत। दामोदर शर्मा कह रहे हैं सी, वेरी गुड। मितेंद्र गलत है इस बार आप, मैंने आपका नाम ले दिया। डी गलत है, डी आंसर नहीं है। ओके, कौशल सी कह रहे हैं, okay, C C, okay, Indian Ocean, yes. Nutan, Nutan गलत है, आप भी गलत हैं। ओके, शिवा आप भी गलत हैं। एजम्पशन आइलैंड्स बहुत फेमस आइलैंड है एजम्पशन आइलैंड, ठीक है, अभी भी एजम्पशन आइलैंड का पूछा जाए, ठीक है, correct answer option number C है, इंडियन ओशन, ठीक है। अगर किसी की ज्योग्राफी वीक है, अगर आपके सब्जेक्ट्स वीक है, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, हमारे एप्लीकेशन को ज़रूर डाउनलोड हमारे एप्लीकेशन जाके लेक्चर्स को देखिए आप, तभी आपको समझ में आएगा। ऐसे questions अगर नहीं बन रहे हैं, ओके, तो कहीं ना कहीं तो वीकनेस है आपकी, ठीक है। Correct answer option number C है, ठीक है, इंडियन ओशन। मैं आपको डायग्राम भी दिखा देता हूँ, ये देखिए इंडियन ओशन के आइलैंड्स आप देख सकते हैं। इंडियन ओशन के आइलैंड्स आपको नॉर्थ से साउथ अरेंज करने को भी पूछ सकता है। यहाँ तो आपको ये नहीं याद आ रहा है कि ये कहाँ पर लोकेटेड है, तो ये कैसे अरेंज करोगे, नॉर्थ में कौन सा है, साउथ में कौन सा है। देखिए यहाँ पर आइलैंड्स भी लिखे हुए हैं, इंपॉर्टेंट है, देख सकते हैं। ये दोनों मैंने आपसे अभी पूछे थे। I hope अभी आपको समझ में आ गया होगा। आ गया तो बताइए आगे बढ़े। मेरी बहुत वीक है, देखिए जिस जिसकी वीक है आप लोग प्लीज़ एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लें, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एप्लीकेशन का लिंक दिया हुआ है, हमारे ऐप को ज़रूर डाउनलोड करें आप। पर ये आंसर ठीक था मेरा, कोई बात नहीं था, वेरी गुड। अगर आपका आंसर ठीक था तो अभी तक एक ही सही हुआ मेरा, कोई बात नहीं पढ़ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन मूव करें। नेक्स्ट क्वेश्चन अभी करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है। ओके, क्वेश्चन है india का first geothermal field development project, ठीक है, याद रखिए first geothermal field development project जो है वो डेवलप किया जा रहा है कहां पर? ऑप्शन है सोलन, रुड़की, लेह या Jammu. So these are the four options. आप मुझे बताइए india का first geothermal field development project जो है वो कहां पर डेवलप किया जा रहा है? That is a direct current affairs question. I am waiting who will give me the correct answer. Okay, जिस जिसका बहुत वीक चल रहे हैं, सब्जेक्ट्स वीक चल रहे हैं, प्लीज एप्लीकेशन को डाउनलोड करो भाई, पढ़ाई करना चालू करना पड़ेगा। क्वेश्चन सॉल्व करके सिर्फ एग्जाम नहीं निकलेगा आपका, है ना, क्योंकि आपको मेंस भी देना पड़ता है, आंसर राइटिंग भी करनी पड़ती है। अभी आपको अगर ये क्वेश्चन नहीं बन रहा है, आंसर्स कैसे लिखोगे आप? तो इसलिए पहले बेसिक फंडामेंटल पढ़ना बहुत ज़रूरी है। और आपको अगर दिक्कत आ रही है तो एक बार मुझे WhatsApp कर सकते हो, हमारे ऐप में जो भी फैसिलिटीज़ हैं आपको ज़रूर प्रोवाइड करेंगे। ओके, फोर्थ का answer, who will give me the correct answer?
नहीं करते, एक सिंगल book ऑर्डर नहीं कर सकते आप। करेक्ट आंसर है, मैक्सिमम लोगों ने सही दे दिया, तो इसमें नाम लेने की जरूरत नहीं है। Maximum people know Leh Ladakh is the correct answer, ठीक है, आज न्यूज़ में भी था ये, तो correct answer that is option number C, that is Leh. Okay, चलिए वेरी गुड, है ना। और जो लोग याद रखिएगा पूरी सीरीज नहीं देख रहे हैं वो भी पकड़े जाएंगे कहीं ना कहीं, और एक बार आप ग्रुप से बाहर हो गए, ऐड नहीं हो गए, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, क्वेश्चन नंबर सेकेंड जो जा चुका है उसका जिसने भी आंसर्स में स्क्रीनशॉट लिया होगा वो हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे ऐड हो सकता है। और आज मैं जो 50 लोग को रिमूव करूंगा उनमें से अगर आप होते हैं तो स्क्रीनशॉट जरूर रखिएगा, वरना आप दोबारा ऐड नहीं होंगे। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, ठीक है। रिसेंटली एक एंशिएंट आइडल है जो गॉडेस नाम है, याद रखिएगा अन्नपूर्णा, उसको स्टोल किया गया था india से about a century ago, is being brought back from which of the following country? किस कंट्री के थ्रू वापस लाया जा रहा है? ऑप्शन है कनाडा, यूके, इजिप्ट और ईरान। करंट अफेयर का क्वेश्चन है, याद रखिए ऐसे स्टैटिक क्वेश्चन भी एग्जाम्स में आपको देखने को मिलते हैं और ऐसे क्वेश्चन गलत हो जाते हैं बहुत ज़्यादा, ठीक है। कोई बात नहीं, गलत भी हो रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है, ये तो आपके नॉलेज के लिए मैंने क्वेश्चन दिया हुआ है आपको, ठीक है। जा सकता है गॉडेस अन्नपूर्णा जो है, याद रखिएगा UPSC मैं 2016 में ऐसे क्वेश्चन पूछ रहा था, फिर 17, 18, 19 में तो नहीं पूछा है, है ना, बट 16 और 17 में ऐसे क्वेश्चन पूछे जा रहे थे UPSC द्वारा। हो सकता है इस साल वो पैटर्न को रिपीट करें। ओके, तो, अ, करेक्ट आंसर जो है, अ, अमन ने करेक्ट दिया है, A is the correct answer, yes. तो फिफ्थ का जो ए लिख रहे हैं उनके नाम मैं ले देता हूँ। अ, कनाडा, यस, अमन ने करेक्ट लिखा है, अंशु पुरे ने करेक्ट लिखा है, विकास, अ, मिश्रा ने करेक्ट लिखा है, yes, correct answer that is option number A, Canada. और जिसको नहीं पता था वो याद कर ले ये पॉइंट को, ठीक है, that is important, आपके एग्जाम में काम आ सकता है। Canada is returning the eighteenth century goddess Annapurna statue to India which was stolen over a century back. Okay, तो याद रखना आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है ऐसे क्वेश्चन। ओके, अ, मैंने भी दिया था, अमन से अब से पहले दिया है जवाब। Okay, very good Aman. Okay, तो चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन से पहले याद रखिएगा कल UPSC का नोटिफिकेशन आने वाला है और जिसने अभी तक नोट्स हमारे परचेज नहीं किए हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे नोट्स की, अ, देख सकते हैं, डिटेल्स देख सकते हैं। नोट्स बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होते हैं। देखो दो चीज़ इंपॉर्टेंट होती है, एक होती है, अ, कोचिंग जिसके मतलब कोई पढ़ाने वाला हो आपको, कोई समझाने वाला हो, और दूसरे होते हैं नोट्स। अगर ये दोनों चीज़ें हैं तो आपको एग्जाम क्रॉ-, क्रैक करने में कोई रोक नहीं सकता। ये दो चीज़ होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। और क्या मेंस के जो सब्जेक्ट्स हैं आपको भी पता होगा उसकी पर्टिकुलर कोई बुक्स नहीं होती हैं, ठीक है। It's very difficult to find internal security, ethics, इन सबकी book हम फाइंड आउट करें, book में क्यों खर्चा कर रहे हो, बेटर आप हैंड रिटन नोट्स में जाओ, वो आपके लिए ज़्यादा बेटर होगा, ठीक है। नोट्स के बारे में डिटेल आइडिया आप हमारे WhatsApp नंबर पर Contact कर सकते हो, हम इसकी डिटेल आपको प्रोवाइड कर देंगे। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। Next question is challenge question, ठीक है। तो कौन-कौन, अ, चैलेंज क्वेश्चन के लिए रेडी है, अ, कमेंट बॉक्स में मुझे बता दें, तो फिर हम चैलेंज क्वेश्चन आपके सामने लाएं। That is also very very important. Okay, so I hope सब लोग कह रहे हैं चैलेंज के लिए वो लोग रेडी हैं और challenge is going to be very important. Okay, so देख लेते हैं चैलेंज क्वेश्चन। चैलेंज क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ट्रिकी क्वेश्चन है। तीन स्टेटमेंट दिए गए हैं, है ना। पहला स्टेटमेंट देख लेते हैं क्या है।
India became the member of United Nation after getting the independence from British Raj. तो इंडिया यूनाइटेड नेशन का मेंबर बना था after getting independence from British Raj, first statement. Second, Vijay Lakshmi Pandit was elected the first woman president of the UN General Assembly. Okay. Third statement, UN Security Council is the only UN body with the authority to issue binding resolution to member states. So these are the three statements, uh, regarding, uh, very important United Nation. तो इंडिया यूएन का मेंबर कब बना, पहले तो ये पता होना चाहिए आपको। क्या इंडिया यूएन, यूएन तो सबको पता होगा 1945 में फॉर्म हुआ था, तो क्या इंडिया फाउंडर मेंबर था यूनाइटेड नेशन का? पहले तो आपके दिमाग में ये पिक्चर क्लियर होनी चाहिए, क्या India was a founder member और नॉट, ये बताइए मुझे। आ, सी कौशल कह रहे हैं सी, ओके, मितेंद्र सी कह रहे हैं, अंशुला पांडे सी कह रही हैं, सुशांत सी कह रहे हैं, अपर्णा सी कह रही है, मोनिका सी कह रही है। ओके, सो स्टार्टिंग के लोग के मैंने नाम ले लिए हैं और correct answer option number C ही है, क्योंकि इंडिया तो फाउंडिंग मेंबर था यार, 1945 में इंडिया ने यूएन को ज्वाइन कर लिया था। तो याद रखिए फर्स्ट स्टेटमेंट रॉन्ग है, फर्स्ट स्टेटमेंट अगर रॉन्ग है तो देख सकते हैं ट्रिक, सीधे करेक्ट आंसर आ गया। मैं हमेशा ऐसे क्वेश्चन जरूर लेके आता हूं जो ट्रिक से भी सॉल्व हो जाए, इसीलिए लाता हूं कि आपका जो एजेंडा है क्वेश्चन सॉल्व करने का वो सही हो। याद रखिएगा, अगर नहीं भी पता हो बट स्टिल ऐसे क्वेश्चंस यूपीएससी में बहुत देखने को मिलते हैं, अराउंड 10 टू 12 questions ऐसे आपको दिखेंगे। ओके, सो आई होप आपको समझ में आ गया होगा। यस, इंडिया वॉज, तो सिक्स्थ का आंसर जो है वो है सी। रिमेंबर फाउंडिंग मेंबर था, यस, ये आपको पता होना चाहिए। यूनाइटेड नेशन का हेडक्वार्टर कोई मुझे बता सकता है अभी यूनाइटेड नेशन का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? I am waiting who will give me the correct answer. Sir पहले गलत, ओ, पहले गलत, I am India founding member, very good sir, आपसे पहले दी, आप सर सबसे पहले आंसर दिया, okay Kaushal very good, yes India was the founding member. Trick, Monica कह रही है trick, yes trick is always important. Elimination method, sir सबसे पहले मेरा नाम दीजिए। अच्छा कौशल कोई बात नहीं, आपने आंसर दिया है, वेरी गुड, एलिमिनेट करते ही आंसर आ गया, very good Shobhit, I think आप समझ गए होंगे ट्रिक है। जेनेवा, न्यूयॉर्क, देखो अभी भी यूएन का हेडक्वार्टर जो है कुछ लोग जेनेवा ले जा रहे हैं। कौशल बहुत सही, अभी तुम कह रहे थे ना सबसे पहले मैंने आंसर दिया, तो क्या यूएन का हेडक्वार्टर जेनेवा में मार्क कर दूं तुम्हारे अकॉर्डिंग? जल्दी से बताओ मुझे, हैं जेनेवा बोल रहे हो। मोली भी जो तुम्हारे चक्कर में जेनेवा बोलने लगी, स्तुति सिंह भी जेनेवा बोलने लगी, ये तो बहुत लोग जेनेवा बोलने लगे, लगता है आपको लग रहा है जेनेवा में यूएन का हेडक्वार्टर है। जल्दी से मुझे बताओ क्या जेनेवा सही है ये, है ना, जो इतने लोग बोल रहे हैं। अ, सृष्टि स्नेहल कह रही है न्यूयॉर्क, सचिन कह रहे हैं न्यूयॉर्क, वेरी गुड, है ना। अमन हंस भी रहे हैं सर मजाक बना रहे लग रहा है, तो एक्चुअली उसने सबसे पहले कहा ना मेरा आंसर लीजिए, तो लो तुम्हारा आंसर सबसे पहले मैंने ले दिया है और तुमने ही जेनेवा बोला था तो मैंने सबसे पहले बोल दिया है। नहीं सर गलत हो गया, नेटवर्क न्यूयॉर्क है, ओके कौशल, चलो कौशल ने खुद मान लिया है, करेक्ट आंसर न्यूयॉर्क है। ओके चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे क्वेश्चन फिर से चैलेंज क्वेश्चन है। एक चैलेंज खत्म नहीं होता, दूसरा चैलेंज मैं लेके आ जाता हूँ, और ये चैलेंज भी बड़ा ट्रिकी क्वेश्चन है, बहुत ईजी क्वेश्चन है, स्टैटिक क्वेश्चन है, आता है तो बनेगा, नहीं आता है तो नहीं बनेगा, लॉजिकल है, ठीक है। तो मैक्सिमम लोग को नहीं भी आता होगा, कोई दिक्कत नहीं, बट ये आपकी नॉलेज को अपडेट करने के लिए ये क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है। तो क्या आप लोग चैलेंज के लिए रेडी हैं? जल्दी से बता दो। Yes, everyone is ready for challenge question. Let's bring the challenge question. Question number seventh जो है जीरो वैली, याद रखिएगा जीरो वैली न्यूज़ में थी बिकॉज ऑफ कीवी। कीवी आपने शायद कभी खाई होगी, ठीक है, उसके लिए न्यूज़ में थी रिसेंटली। तो मैंने पूछा ये जो वैली है ये कहाँ पर लोकेटेड, अब ये हो जाता है बड़ा ट्रिकी क्वेश्चन, ठीक है। ऑप्शन है सिक्किम, उत्तराखंड, अरुणाचल प्रदेश और हिमाचल प्रदेश, ओके। और ये वैली अभी फेमस किस लिए हुई है, दैट इज रिगार्डिंग कीवी, याद रखिएगा, ठीक है। तो मुझे बताओ जल्दी से, जीरो वैली जिसको नहीं पता वो आंसर दे। So life is a challenge, okay, tricks से करते हैं इस बार, चलो तो बताओ, लेट्स वेट। जीरो वैली जो अभी रिसेंटली न्यूज़ में भी थी, मैं आपको हिंट दे रहा हूँ, जो नॉर्थ ईस्ट से देख रहे होंगे उनको बताना चाहिए, और नॉर्थ ईस्ट से ही आंसर आ गया, लक्ष्मी नॉर्थ ईस्ट की है, उन्होंने अरुणाचल प्रदेश आंसर दिया है, कौशल ने भी अरुणाचल आंसर दिया है, ओके। मान्यता उपाध्याय ने भी सी लिखा हुआ है, ओके उपाध्याय जी, अपर्णा भी सी लिख रही हैं, okay. Yes, C is the correct answer. तो जो इन्होंने स्टार्टिंग में लिखा है अरुणाचल माई स्टेट, मोली कह रही है मेरे स्टेट से आंसर है, तो yes the correct answer is Arunachal Pradesh, okay. याद रखिए kiwi that grow wild in Arunachal Pradesh Ziro Valley are only certified organic fruit of their kind in the country, ठीक है। तो कीवी की वजह से भी न्यूज़ में था, जस्ट रिमेंबर लोकेशन कहाँ है। नॉर्थ ईस्ट हम जनरली नहीं याद कर पाते, बहुत ट्रिकी ट्रिकी क्वेश्चन रहते हैं, स्टिल क्वेश्चंस के थ्रू आप उसको याद करने की कोशिश क्या करिए, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, क्वेश्चन नंबर एट, पॉलिटी के रिगार्डिंग क्वेश्चन है। नॉर्थ ईस्टर्न काउंसिल पढ़ा है इसके बारे में? नॉर्थ ईस्टर्न काउंसिल मैं हिंट दे रहा हूँ, ये काउंसिल 1971 में स्टैब्लिश हुई थी। कब स्टैब्लिश हुई थी? 1971 में, ओके। दो स्टेटमेंट दिए गए हैं, आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। फर्स्ट स्टेटमेंट है ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है जो कि स्टैब्लिश हुई थी economic social development of six schedule area in north eastern states, okay. और सेकेंड है council is headed by prime minister. और कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है ये आपको बताना है। I am waiting, I wrote it again, Archita कह रही करेक्ट। अब बताओ एट्थ क्वेश्चन का आंसर बताओ मुझे कि north eastern council very famous council, बता दूं आपको, शायद आपने जोनल काउंसिल्स पढ़ी होंगी, शायद आप नॉर्थ ईस्टर्न काउंसिल के बारे में सोच सकते हैं, ओके। दो चैलेंज हुए बट आंसर लेट सोच कर देती हूँ, वेरी गुड, कोई बात नहीं मनु। क्वेश्चन नंबर एट्थ का answer I am waiting, will give me the answer, okay. Mahima कह रही है सी, दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है ऐसा कह रही हैं।
अनिता, अनित, अनैता, अनैता आई थिंक जो भी है, उनको उन्होंने सी भी दे रही है। सी, सी की ओर बहुत लोग जा रहे हैं। <coughs> सुशांत कह रहे हैं होम मिनिस्टर हेड करता है, वेरी गुड सुशांत, इसको हेड करता है होम मिनिस्टर, सी तो हो ही नहीं सकता। जिन्होंने सी बोला है उनका तो आंसर मैं पहले गलत कर दूं, सी वाले सब गलत हो जितने सी बोल रहे हो। प्रशांत, वेरी गुड प्रशांत, है ना। आदित्य गलत हो आप, correct answer option number D. दोनों ही स्टेटमेंट रॉन्ग है यार। सिक्स शेड्यूल के लिए बनाई गई है ये काउंसिल, कैसी बातें कर रहे हो यार। सिक्स शेड्यूल से क्या लेना देना, स्टेटमेंट मैंने खुद फॉर्म कर दिया है। स्टैट्यूटरी बॉडी है बट सिक्स शेड्यूल एरियाज के लिए नहीं है ये, ये सिक्स शेड्यूल एरियाज के लिए बनाई गई है council. Okay, so this is wrong, first statement is also wrong, second is also wrong. Six schedule के थोड़ी ना कोई बॉडी बनाई गई है, किसने बता दिया आपको? ठीक है, correct answer option number D है, नाइदर वन नॉर टू। और भी स्टेट्स हैं नॉर्थ ईस्ट के, और सारे स्टेट्स के लिए काउंसिल बनाई गई है। Okay, so correct answer D है। अभी बहुत लोग गलत आंसर दे रहे हैं, पता नहीं क्यों। करेक्ट आंसर बताने के बाद भी लोग गलत आंसर मार्क कर रहे हैं, क्यों? मज़ा आ रहा है क्या सबको, है ना? अभी भी अनु-, अनुष्का शर्मा ए मार्क किए दे रही है, ए नहीं है, बी भी नहीं है, सी भी नहीं है, डी है करेक्ट आंसर। ओके, गलत हो गया मितेंद्र, यस मितेंद्र गलत हो रहे हैं अब आपकी, जब से आपने बोला है कि मेरे आंसर सर पढ़े नहीं, कौशल ने कहा था शायद। ओके ओके सर मैं पढ़ता हूँ जल्दी भूल जाता हूँ, ऐसा कुछ लिखे थे कार्तिश, लेकिन डिलीट कर दिए। ठीक है, चलिए, तो याद रखिएगा स्टेटमेंट वन जो है वो करेक्ट नहीं है। और एट स्टेट्स आते हैं, 1971 में ये स्टैब्लिश हुई थी, it is a statutory body, और एट स्टेट्स आते हैं इसके अंदर, याद रखिएगा सेवन नॉर्थ ईस्ट के स्टेट्स, सेवन सिस्टर्स, और जो एट्थ स्टेट है वो है सिक्किम। ठीक है, तो टोटल एट स्टेट्स आते हैं, ये आपको पता होना चाहिए। ठीक है, आई होप आपका क्लियर हो गया होगा। ठीक है, उपाध्याय कह रही कंफ्यूजन, तो कंफ्यूजन पे ही क्वेश्चन दिया था। I thought this is an easy question, but आप लोगों ने डिफिकल्ट बना दिया इस क्वेश्चन को भी। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। Next question number ninth, Lebanon. Lebanon सुना है आपने? ये एक इंपॉर्टेंट कंट्री है। मैंने पूछा है कौन सी कंट्री इसको बॉर्डर करती है, ऑप्शंस हैं सीरिया, इजराइल, टर्की। तो कौन सी कंट्री लेबनान को बॉर्डर करती है? Lebanon is a important country, आपको मुझे बताना है। ओके, तो संगीता कह रही है सिक्स शेड्यूल में क्या क्या आता है। ओके वेरी गुड, ये अच्छी बात आपको पता है। ओके, पढ़ाई नहीं है शालिनी ठाकुर, तो प्लीज़ एक बार मेरी पॉलिटी सीरीज देखो, सर आपके लिए हेल्पफुल हो जाए। Okay, uh, uh, Sikkim younger brother, okay चलिए ठीक है, इसका आंसर बता दो। क्वेश्चन नंबर नाइन लेबनान के बारे में। लेबनान को कौन कौन बॉर्डर करता है? It is bordered by whom. Okay, अ, याद रखिएगा आज मैं बहुत से लोगों को ग्रुप से टेलीग्राम से रिमूव करने वाला हूँ। प्लीज़ सेकेंड क्वेश्चन का, सेकेंड क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट चाहिए मुझे, जिसमें आपने मैसेज लिखा हो आंसर्स का। सेकेंड क्वेश्चन, तो सेकेंड क्वेश्चन इसका नहीं होगा, वो आज ग्रुप से गया, आप उसकी चिंता मत करो। सेकेंड जो गया वो बाहर गया और फिर कभी ऐड भी नहीं होगा। ओके, करेक्ट आंसर क्या है क्वेश्चन नंबर नाइन्थ का? Okay, I am waiting who will give me the correct answer. Trick से आ जाएगा यार, देखते कौन ट्रिक अपना रहा है।
गड्डू ऋत्विक ए कह रहे हैं, मितेंद्र आप गलत हैं, विजय कुमार ए कह रहे हैं, त्रिशांक आप गलत हैं, सुशांत ए कह रहे हैं, तनु ए कह रहे हैं। Yes the correct answer option number A, one and two. Turkey नहीं टच करता है लेबनान को यार, टर्की कहाँ से टच कर देगा? ये देखो, ये है लेबनान, याद रखिएगा Lebanon is not touched by Turkey, ये आपको याद रखना है, don't get confuse. Lebanon की capital, I want to know the Lebanon capital. Lebanon की कैपिटल मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ, लेबनान की कैपिटल क्या है? I am waiting, मुझे मत निकालना सर। मोनिका याद रखिएगा, सेकेंड क्वेश्चन अगर स्क्रीनशॉट नहीं होगा तो शायद आप भी बाहर हो सकते हो। ओके, तो जल्दी से मुझे बता दो। टर्की बॉर्डर शेयर नहीं करता, हिमांशु कह रहे हैं, वेरी गुड हिमांशु। लेबनान की capital, I am waiting, who will give me the correct answer for Lebanon. Lebanon की कैपिटल मुझे बता दो। I wrote sir, I wrote right, okay very good. Beirut, yes very good. Sir भी कह रहे हैं यस, यहाँ पे भी लिखा हुआ है। Okay yes, the correct answer of Beirut है, ठीक है। और लास्ट क्वेश्चन जो है करंट अफेयर से रिगार्डिंग है, H L two M, okay, तो याद रखिएगा टोकामक रिएक्टर, टोकामक रिएक्टर जो है एच एल टू एम, ये आर्टिफिशियल एक सन कहा जा रहा है। ये इनिशिएटिव किस कंट्री का है? डायरेक्ट क्वेश्चन है, पता होगा तो मार्क कर दोगे। यूएसए, इजराइल, जापान, चाइना, इसको आर्टिफिशियल सन के नाम से भी जाना जा रहा है। तो ये गलत बात है, सबसे पहले मैंने आंसर दिया था, आपने मेरा नाम नहीं लिया। सिद्धार्थ कोई बात नहीं यार, है ना, आप कोशिश करो, नाम लेना बहुत डिफिकल्ट हो जाता है, है ना, मैंने ध्यान नहीं दिया होगा इसमें। ओके, सो टेंथ का लास्ट क्वेश्चन जो है, हिमांशु त्रिशांक आज आप बहुत गलत आंसर दे रहे हो, गलत है, बी नहीं है आंसर। ओके, गदू ऋत्विक ये अभी आप भी गलत दे रहे हो अभी लास्ट जाते जाते। हिमांशु करेक्ट दे रहे हैं, स्तुति और मितेंद्र ने सही दिया, रूपा देवी ने सही दिया है, हर्षल जिंदल ने दिया है सही, प्रशांत गोयल ने दिया है, शिवा भारती ने दिया है, शुभम शर्मा ने दिया है। ओके, और बाकी प्रशांत, निशा, प्रशांत, ये सब लोगों ने भी डी करेक्ट आंसर दिया है। The correct answer is option number D, that is China. Sir हम टेलीग्राम ग्रुप में नहीं हैं। ओके, तो जो लोग टेलीग्राम के ग्रुप पे नहीं हैं वो मुझे, जो लोग अभी तक है नहीं, ठीक है, इस क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट ले लो। चलो आप लोग अगर ग्रुप पे आप अगर हो ही नहीं तो इस क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट ले लो, और जो लोग ऑलरेडी हैं उनको रिमूव करने वाला हूँ मैं, और आपको बचना है तो क्वेश्चन नंबर सेकंड का स्क्रीनशॉट होना चाहिए, और जो लोग है ही नहीं वो क्वेश्चन नंबर टेन का स्क्रीनशॉट लेके रखें। ओके, तो आपको ग्रुप से ग्रुप पे ऐड कर दिया जाएगा। ओके, और मुझे एक बार WhatsApp या टेलीग्राम पे मैसेज कर दो आप, है ना, तो मैं आपको ऐड कर दूंगा। ओके, तो टेंथ का आंसर जो है वो है that is C, China corona के जनक। वेरी गुड अमन, करेक्ट कह रहे हैं आप, correct answer option number D, that is China है। ओके, तो आपको पता होना चाहिए। Okay, so we have done, हमने uh, जो हमारी सीरीज थी आज की वो कंप्लीट हो गई है। तो किसके क्या स्कोर रहे हैं कमेंट बॉक्स में मुझे जल्दी से बता दो। स्क्रीनशॉट सबको सेंड करना, नहीं नहीं सबको स्क्रीनशॉट सेंड नहीं करना है, सिर्फ वही लोग सेंड करें जो अभी तक ग्रुप पे ऐड नहीं हुए हैं, या अगर मैं आपको रिमूव कर देता हूँ ग्रुप से तो ही स्क्रीनशॉट सेंड करना मेरे भाई। अगर आपने फालतू का स्क्रीनशॉट सेंड किया ना बिना रिमूव हुए तो मैं आपको तो ज़रूर रिमूव कर दूंगा, है ना। मेरे मोबाइल में इतने मैसेज मत कर देना आप लोग, ठीक है।
Very knowledgeable question today sir, okay very good. Archita, Archita तारीफ करिए questions की। सात में दस सर, भरोसा कोशिश हुई, वेरी गुड। सबका स्कोर आप सात है सर, मेरा नाम आते आते रुक जाते हो हमेशा, और जब गलत होता है सबसे पहले ले लेते हो। साहिल कह रहे हैं कि उनका नाम गलत के टाइम पर हमेशा ले लिया जाता है। You take, don't take my name, Koel कह रही है। अरे कोयल आपका नाम तो कितने बार लिया आपने, कितने बार यही कंप्लेन की है। स्क्रीनशॉट सबको सेंड करना है, बिल्कुल नहीं सेंड करना है। ओके सर, दस से बीस क्वेश्चन करिए। कैसे करूँ दस से बीस क्वेश्चन, आते हो नहीं लाइव सेशन में, है ना, दस से बीस कर दो बोल रहे हो। ना, मेरे नौ सही हुए, वेरी गुड, है ना मनु, कॉन्ग्रेचुलेशन आपके सही हुए, जय हिंद कह रहे हैं, है ना। Sir please don't remove me, Shobhit, ठीक है भाई, स्क्रीनशॉट रखना, है ना, और कल, और ध्यान रखना कल फिर से लेट आए ना फिर रिमूव कर दूंगा, ऐसे करते हैं सारे रिमूव हो जाओगे एक दिन, ठीक है। और फिर अगर दिमाग ख़राब हो तो सीरीज़ भी बंद कर दूंगा मैं, अगर आप लोग आओगे नहीं तो, है ना। I tried my best, okay चलो अच्छे, कोई अच्छे सबके वो हैं जितने भी लोग हैं, प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर आपको वीडियो पसंद आया, questions की क्वालिटी अगर आपको पसंद आई है ज़रूर एक बार वीडियो को ज़रूर लाइक कर दे। ओके, तो आपको पता चल जाता है questions अच्छे रहे आज के, और अगर नहीं पसंद आया तो डिसलाइक भी कर सकते हो, ऐसा कोई इशू नहीं है, पर अगर पसंद आया तो लाइक कर सकते हो, है ना। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। आज की सीरीज़ बहुत अच्छी थी, मज़ा आ गया, very good, thank you Siddharth. Okay so, uh, पंद्रह क्वेश्चन कर दिए, क्वेश्चन मैं बढ़ा दूंगा यार, देखो बढ़ाऊंगा तभी जब नंबर ऑफ स्टूडेंट्स बढ़ेंगे। हाँ हाँ सर सभी रिमूव, अनीता हाँ कर दूंगा यार, सीरीज़ ही बंद कर देंगे फिर, इसमें कौन सी बात है, है ना। Will wait for your class every day, no sir series कभी बंद नहीं करना। साहिल तो आप लोग सब लोग आते रहना, वरना फिर दिमाग ख़राब होगा तो क्या करेंगे। बहुत इन्फॉर्मेटिव होते हैं सर लेक्चर, आपके नेक्स्ट लेक्चर ज़रूर करें, ओके श्योर, है ना। तो चलिए फिर चलते हैं, है ना। गुड नाइट, टेक केयर, जय हिंद, अलविदा।